नमस्कार, आप देख रहे हैं mahuakhabar और मैं हूं आपके साथ बोनिता मलिक। स्वागत है आपका हमारी KHAS KHABAR की खास पेशकश में। आइए रुक करते हैं खबरों की ओर। अमेरिका में राष्ट्रपति चुनाव के दौरान भारतीय मूल के 6 अमेरिकियों ने प्रतिनिधि सभा में बड़ी जीत दर्ज की है और इसमें से सुब्रमण्यम इस बार जीतने वाले एकमात्र भारतीय हैं और अन्य 5 भारतीयों ने 2024 में भी अपनी जीत को बरकरार रखा है, जिसके बाद अब अमेरिकी प्रतिनिधि सभा में भारतीय अमेरिकियों की संख्या 5 से बढ़कर 6 हो गई है। देखिए इस पर खास रिपोर्ट।
अमेरिका में राष्ट्रपति चुनाव 2024 के लिए डोनाल्ड ट्रंप की ऐतिहासिक जीत के साथ ही भारतीय मूल के 6 अमेरिकियों ने अमेरिकी प्रतिनिधि सभा में जीत दर्ज कर इतिहास रच दिया है। इस बार भारतीय मूल के सुब्रमण्यम ने भी वर्जीनिया से अमेरिकी प्रतिनिधि सभा का चुनाव जीतकर सबको चौंका दिया है। सुब्रमण्यम की जीत से अमेरिकी प्रतिनिधि सभा में भारतीय मूल के अमेरिकियों की संख्या 5 से बढ़कर 6 हो गई है। वर्जीनिया से जीत दर्ज कराने वाले भारतीय अमेरिकी सुहास सुब्रमण्यम पेशे से वकील हैं। सुब्रमण्यम इस राज्य और पूर्वी तट से चुने जाने वाले समुदाय के पहले व्यक्ति बन गए हैं। सुब्रमण्यम वर्तमान में वर्जीनिया राज्य के सीनेटर हैं। वर्जीनिया से अमेरिकी प्रतिनिधि सभा पहुंचने वाले सुब्रमण्यम ने ये चुनाव रिपब्लिकन पार्टी के माइक क्लेंसी को हराकर जीता है। जीत के बाद उन्होंने कहा, मैं सम्मानित और विनम्र महसूस कर रहा हूं कि वर्जीनिया के 10वें जिले के लोगों ने सबसे कठिन लड़ाई लड़ने और कांग्रेस में परिणाम देने के लिए मुझ पर भरोसा किया। ये जिला मेरा घर है, मेरी शादी यहीं हुई है, मैं और मेरी पत्नी मिरांडा यहीं अपनी बेटियों का पालन पोषण कर रहे हैं। हमारे समुदाय के सामने आने वाली समस्याएं हमारे परिवार के लिए व्यक्तिगत हैं। सुब्रमण्यम ने कहा कि वॉशिंगटन में इस जिले की सेवा जारी रखना सम्मान की बात है। यही नहीं, अभी प्रतिनिधि सभा में भारतीय अमेरिकियों की संख्या और बढ़ सकती है। अभी एरिजोना के फर्स्ट कांग्रेसनल डिस्ट्रिक्ट में अमित शाह के अपने रिपब्लिकन पदाधिकारी के खिलाफ जीतने की संभावना है। फिलहाल वर्जीनिया से जीत दर्ज कराने वाले सुब्रमण्यम ने पहले पूर्व राष्ट्रपति बराक ओबामा के व्हाइट हाउस में सलाहकार के रूप में कार्य किया था। वो अमेरिका में भारतीय अमेरिकी समुदाय के बीच एक जाना माना चेहरा है। वे कांग्रेस में समोसा कॉकस में शामिल हुए, जिसमें वर्तमान में 5 भारतीय अमेरिकी शामिल हैं। इनमें अमी बेरा, राजा कृष्णमूर्ति, रो खन्ना, प्रमिला जयपाल और श्री थानेदार। अब इसमें एक नाम सुब्रमण्यम का भी जुड़ गया है। ब्यूरो रिपोर्ट, mahuakhabar.
तो वहीं उच्चतम न्यायालय ने गुरुवार को अपनी विशेष संवैधानिक शक्तियों का इस्तेमाल करते हुए बंद पड़ी विमानन कंपनी जेट एयरवेज की परिसंपत्तियों को बेचने का आदेश दे दिया है और प्रधान न्यायाधीश DY Chandrachud, न्यायमूर्ति JB Pardiwala और साथ ही न्यायमूर्ति मनोज मिश्रा की पीठ ने जेट एयरवेज की समाधान योजना को बरकरार रखने और इसके स्वामित्व को जलान कालरॉक कंसोर्टियम को हस्तांतरित करने को मंजूरी देने के राष्ट्रीय कंपनी विधि अपीलीय अधिकरण के फैसले को खारिज कर दिया है। देखिए इस पर खास रिपोर्ट।
पीठ की ओर से फैसला सुनाते हुए न्यायमूर्ति पारदीवाला ने एनसीएलटी के फैसले के खिलाफ एसबीआई और अन्य ऋणदाताओं की याचिका को स्वीकार कर लिया। याचिका में जेकेसी के पक्ष में जेट एयरवेज की समाधान योजना को बरकरार रखने के फैसले का विरोध किया गया है। न्यायालय ने कहा कि विमानन कंपनी का परिसमापन लेनदारों, श्रमिकों और अन्य हितधारकों के हित में है। परिसमापना की प्रक्रिया में कंपनी की संपत्तियों को बेचकर प्राप्त धन से ऋणों का भुगतान किया जाता है। पीठ ने एनसीएलटी को उसके फैसले के लिए फटकार भी लगाई। शीर्ष अदालत ने संविधान के अनुच्छेद 142 के तहत अपनी विशेष शक्तियों का इस्तेमाल किया, जो उसे अपने समक्ष लंबित किसी भी मामले या मामले में पूर्ण न्याय सुनिश्चित करने के लिए आदेश और डिग्री जारी करने का अधिकार देता है। एनसीएलटी ने बंद हो चुकी विमानन कंपनी की समाधान योजना को 12 मार्च को बरकरार रखा था और इसके स्वामित्व को जेकेसी को हस्तांतरित करने की मंजूरी दी थी। भारतीय State Bank, Punjab National Bank और JC Flowers Asset Reconstruction Private Limited ने एनसीएलटी के फैसले के खिलाफ अदालत का रुख किया था। ब्यूरो रिपोर्ट, Mahua Khabar.
Lok Sabha में विपक्ष के नेता राहुल गांधी की नागपुर रैली को लेकर सियासी गलियारों में खूब शोर मचा हुआ है। बीजेपी के दिग्गज नेता इस रैली को लेकर हमलावर हो गए हैं। दरअसल कांग्रेस ने बुधवार को नागपुर के सुरेश भट्ट सभागार में संविधान सभा का आयोजन किया और इस कार्यक्रम के दौरान उन्होंने लाल किताब लहराई, जिसके कवर फोटो पर कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया लिखा हुआ था, जबकि अंदर के पन्ने जो है वो कोरे थे। बीजेपी इसी मुद्दे को लेकर कांग्रेस पर हमलावर है।
महाराष्ट्र विधानसभा से पहले बीजेपी ने कांग्रेस को घेर लिया है। केंद्रीय संसदीय कार्य मंत्री किरण रिजिजू ने कहा, राहुल गांधी संविधान का सम्मान नहीं करते, इसलिए उनके हाथ में संविधान शोभा भी नहीं देता। उनको कोई हक नहीं है कि संविधान को हाथ में पकड़कर भाषण दे। नेहरू जी भीमराव अंबेडकर को कैबिनेट में नहीं ले रहे थे, बाद में गांधी जी के कहने पर उन्हें कानून मंत्री बनाया गया। नागपुर में संविधान का कवर लगाया और अंदर सब पन्ने खाली। संविधान नीला रंग का होता है, ये लाल रंग का लेकर घूम रहे हैं। बाबा साहब को चुनाव हराने का काम कांग्रेस ने किया।
ऐसे लोगों द्वारा संविधान को हाथ लगाना और बाबा साहब का नाम लेना उन्हें अपमानित करने जैसा है। तो वहीं महाराष्ट्र के उप मुख्यमंत्री और बीजेपी नेता देवेंद्र फडणवीस ने कहा, राहुल गांधी की कल अनास्था देखने को मिली। वो लाल पुस्तक लेकर संविधान का गौरव नहीं करना चाहते। उसके साथ में जो अर्बन नक्सल है, उसके साथ जो अनाकृष्ट है, इनको एक प्रकार का इशारा देने के लिए, उनकी मदद लेने के लिए वो ये नाटक और नौटंकी कर रहे हैं। संविधान का रोज वो अपमान करते हैं और हर जगह आज तक कांग्रेस ने बाबा साहेब अम्बेडकर का अपमान किया, संविधान का अपमान किया। अब उनकी नौटंकी को कोई भूलेगा नहीं। बीजेपी नेताओं के इन आरोपों पर कांग्रेस के महाराष्ट्र के उपाध्यक्ष किशोर कन्हेरे का बयान सामने आया है। उन्होंने कहा, राहुल गांधी ने बुधवार को नागपुर में एक कार्यक्रम में संविधान की कॉपी श्रोताओं को बांटी, जिसे बीजेपी संविधान की कॉपी बता रही है, लेकिन वह संविधान की कॉपी नहीं बल्कि वह नोटपैड था जिसे वहां श्रोताओं को दिया गया था, जिससे वक्ताओं के भाषणों को श्रोता सुनकर वहां पर लिख सके। नोटपैड के साथ उन्हें पेंसिल भी दी गई थी। कांग्रेस का कहना है कि राहुल गांधी के हाथों में संविधान की कॉपी थी। जब से राहुल गांधी ने संविधान की बात करना शुरू किया है, तब से बाजार से संविधान की कॉपी गायब कर दी गई है। यह एक साजिश के तहत किया जा रहा है। ब्यूरो रिपोर्ट, Mahua Khabar.
तो वहीं मध्य प्रदेश की सियासत में इन दिनों गर्म बयानबाजियां जो हैं वो चल रही है और इसी बीच दिवाली के दौरान इंदौर में पटाखों को लेकर हुए विवाद ने न सिर्फ सांप्रदायिक सौहार्द को प्रभावित किया है बल्कि राजनीतिक बयानबाजी के एक नए दौर की भी शुरुआत कर दी है। सीएम यादव से लेकर कैलाश विजयवर्गीय ने तीखे बयान दिए हैं। देखिए इस पर हमारी खास रिपोर्ट।
दिवाली के बाद पटाखों के विवाद पर मुख्यमंत्री मोहन यादव से लेकर बीजेपी के वरिष्ठ नेता कैलाश विजयवर्गीय और कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष जीतू पटवारी तक सभी ने एक दूसरे के खिलाफ तीखे बयान दिए हैं। मुख्यमंत्री मोहन यादव ने मीडिया से बात करते हुए कहा, पटाखे फूटने दो, एक एक आवाज दुश्मन के सीने में बंदूक की गोली की तरह लगेगी। हम सब किसी को डरते नहीं हैं, लेकिन हमें कोई डराए ये भी हम मंजूर नहीं करेंगे। हिंदू कभी किसी को छोड़ते नहीं, लेकिन अगर हिंदुओं को कोई छेड़े तो हम उन्हें छोड़ेंगे नहीं। मुख्यमंत्री का ये बयान विवादों का कारण बना और इसके बाद बीजेपी के अन्य नेता भी खुलकर सामने आए। इसके बाद कैलाश विजयवर्गीय, जो भाजपा के वरिष्ठ नेता और इंदौर से विधायक हैं, इनका भी बयान सामने आया। विजयवर्गीय ने कहा, प्रशासन सक्रिय है, कार्रवाई करेगा और अगर सही चेहरा सामने नहीं गया तो मैं भी देखूंगा इंदौर में कौन अशांति फैला रहा है। मेरे हाथ लग गए तो उल्टा लटका कर शहर में घुमाऊंगा। अगर हमें लगेगा कि हमें भी इन्वॉल्व होना है तो हम पीछे नहीं हटेंगे। विजयवर्गीय का ये बयान और भी तीखा था, जिसमें उन्होंने खुद को प्रशासन से भी आगे बता दिया। कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष जीतू पटवारी ने अध्यक्ष जीतू पटवारी ने इस सब पर प्रतिक्रिया देते हुए मुख्यमंत्री मोहन यादव के बयान को छुटभैया नेता की भाषा बता दिया। पटवारी ने कहा, मुख्यमंत्री का बयान छुटभैया नेताओं की तरह है, जिसे सत्ताधारी नेता नहीं दे सकते। ये बयान प्रदेश के मुख्यमंत्री को शोभा नहीं देता। ब्यूरो रिपोर्ट, Mahua Khabar.
तो वहीं महाराष्ट्र में 20 नवंबर को मतदान होने वाला है, लेकिन इससे पहले ही कांग्रेस पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के खिलाफ विवादित बयान दे दिया है। महाविकास अघाड़ी ने गुरुवार को महाराष्ट्र के बीकेसी मैदान में साझा रैली को संबोधित किया और इस दौरान मल्लिकार्जुन खड़गे ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की तुलना तैमूर लंग से कर दी है और खड़गे ने कहा है कि 400 पार का नारा देने वाले मोदी की सरकार जेडीयू और टीडीपी की बैसाखी पर टिकी हुई है। देखिए इस पर हमारी खास रिपोर्ट।
महाविकास अघाड़ी ने गुरुवार को महाराष्ट्र के बीकेसी मैदान में साझा रैली को संबोधित करते हुए पीएम मोदी पर निशाना साधते हुए कहा कि मोदी झूठों के सरदार हैं। इतना ही नहीं, खड़गे ने मोदी सरकार पर घोटालों का आरोप भी लगाया। मल्लिकार्जुन खड़गे ने कहा कि हमको गाली देने से जनता का पेट नहीं भरता है। नरेंद्र मोदी सिर्फ बात करना जानते हैं, काम करना नहीं जानते हैं। बीजेपी हर कुछ बेच रही है। अडानी के पोर्ट से नशीली चीजें बरामद हो रही हैं। हमें इसे रोकना चाहिए, नहीं तो जैसा पंजाब हरियाणा में हो रहा है वह यहाँ भी हो सकता है। चोरों को सपोर्ट करने वाले मोदी शाह को सबक सिखाना है। चोरों को भगाओ और चार्जशीट दायर करके उनको जेल में डालो। बीजेपी सरकार हर चीज बेच रही है। कारखाने, पब्लिक सेक्टर, एयरपोर्ट, पोर्ट बेचे जा रहे हैं। मल्लिकार्जुन खड़गे ने इस दौरान पीएम नरेंद्र मोदी की तुलना तैमूर लंग से भी की। इस पर भाजपा नेता किरण रिजिजू ने बयान देते हुए कहा, विदेशों में नरेंद्र मोदी की इज्जत देखते ही बनती है। कल डोनाल्ड ट्रंप ने पीएम मोदी को फोन किया। प्रधानमंत्री के बारे में ऐसे शब्दों का इस्तेमाल करना सही नहीं है। ब्यूरो रिपोर्ट, Mahua Khabar.
फिलहाल के लिए हमारी KHAS KHABAR की खास पेशकश में आज के लिए इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए बने रहिए Mahua Khabar के साथ और मुझे दीजिए इजाजत। नमस्कार।